हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का Target Gurukul के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं जिस पे आप पूरे यूट्यूब पे बहुत कम लोग बताते हैं और बताने वाले भी पूरे डिटेल में आपको नहीं बताएंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको पता नहीं चलती हैं। तो आज अगर आप लोग बीटेक, जैसा मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ, अगर आप लोग बीटेक और आपके यहाँ पे B.Pharma और आप लोग MCA जैसे कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो, किसमें, लखनऊ विश्वविद्यालय में, तो आज एक एक चीज़ जो आपको जाननी इंपॉर्टेंट है वो सब चीज़ हम बता देंगे। इसमें आप लोग का हम फीस बताएंगे, सीट कितनी है और कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस क्या होता है वो सब कुछ हम बताएंगे। लखनऊ विश्वविद्यालय का एंट्रेंस एग्जाम से होगा, जेईई मेन से होगा या फिर सीयूईटी से होगा, कैसे एडमिशन होता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट करेंगे। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा, कहीं भी वीडियो को स्किप मत करना और ध्यान से सुनते जाना। कहीं भी कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, कमेंट बॉक्स आपका है, कमेंट करके आप डायरेक्ट पूछ सकते हो। ठीक, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहले देख लो आप लोग यहाँ पे स्टार्टिंग में कि यहाँ पे आपकी सीट कितनी है, मतलब कि जो कोर्सेज हैं सर इसमें सीटें कितनी है, कितनी सीटों पे एडमिशन होता है, पहले वो देख लो। ये आपके मेन कैंपस की मैं पूरी बात बताऊंगा आपको, ठीक है, मेन कैंपस की बात बताऊंगा। देखो यहाँ पे ये आपका BTech civil engineering, BTech computer science, computer science and engineering, यहाँ पे आपको बीटेक मिलेगा। फिर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से मिलेगा, फिर आपको इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बीटेक मिलेगा। सब में जो सीटें हैं आप देख सकते हो 60 सीट, 120, 120, 60, 60, 60 सीटें आपको मिलेंगी। यानी 120 सीट आप किसमें मिलेगी, आपको कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में 120 सीट मिलेगी और वहीं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में आप देखोगे तो 120 सीटें इसमें मिलेंगी। बाकी सभी कोर्सेज में जो आपका स्ट्रीम है उसमें आपको किसमें मिलेगा, 60 सीटें मिलेंगी। क्लियर। वहीं अगर B.Pharma की बात करें तो B.Pharma में आपको 100 सीट यानी 100 सीट आपको मिलती है। और वहीं MCA की बात करें तो MCA में आपकी 30 यानी 30 सीट आपको मिलेगी एडमिशन के लिए। ठीक, अब एक चीज़ ध्यान देना कि अगर 100 बच्चे होते हैं, 100 बच्चे एडमिशन ले लेते हैं तो 101 बच्चा को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि केवल 100 के 100 बच्चों का एडमिशन होगा, इसके बाद जितने बच्चे आएंगे उनका एडमिशन नहीं होगा। मतलब क्लियर हो गया, पूरा सीट समझ लिए ना, यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, परेशान ना हो। ये सारी चीज़ें जो पीडीएफ होगा हम TELEGRAM पे भेज देंगे, अपने व्हाट्सअप चैनल में भेज देंगे, तो जो लिंक होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी, वहाँ से पूरी पीडीएफ आप पढ़ सकते हो। ठीक, तो ये क्लियर हो गया। अब आगे बढ़े, चलिए पूरा सीट देख लिया। चल सर आगे सीट तो बता दिया, अब बता दीजिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सर मुझे बीटेक करना है, मुझे B.Pharma करना है, मुझे MCA करना है, तो इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो अगर आपको बीटेक प्रोग्राम करना है तो आपको 10+2 में 45% मार्क होना अनिवार्य है। 40% मार्क किसके लिए है, एससी और एसटी के बच्चों के लिए। ठीक है, आप यूपी बोर्ड, यहाँ पे सीबीएसई या एनी आप लोग बोर्ड, किसी भी बोर्ड से आप लोग क्या करना चाहिए, 10+2 क्वालिफाई होने चाहिए। जनरल और ओबीसी के लिए 45%, एससी एसटी के लिए 40%, तब आप बीटेक कर सकते हो लखनऊ विश्वविद्यालय से।
B.Pharma की बात करें तो B.Pharma में सर बोला गया है कि आपके टेन प्लस टू में पैंतालीस परसेंट सेम वही क्राइटेरिया है और एस सी एस टी के लिए चालीस परसेंट मार्क इंटर में होना अनिवार्य है। आपका सब्जेक्ट जो होना चाहिए वो आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या मैथ आपका होना अनिवार्य है, ठीक। उसके बाद अगर MCA की बात करें तो MCA में क्राइटेरिया थोड़ी हाई हो जाती है। यहाँ पे बोला जाता है कि पचपन परसेंट मार्क, यानी जनरल और ओबीसी के लिए पचपन परसेंट और जो आपके एस सी एस टी के हैं उनका पचास परसेंट मार्क किसमें होना चाहिए, आपके यहाँ पे आप बीसीए किए हो उसमें होना चाहिए, मैथमेटिक्स से आप लोग साइंस किए हो या फिर कंप्यूटर साइंस किए हो, IT किए हो, इसमें आप लोग का क्या होना चाहिए, आपका पैंतालीस परसेंट मार्क और पचास परसेंट मार्क होना चाहिए, ठीक। मतलब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझ लिए। अब यहाँ पे देख लो कि कैसे यहाँ पे एडमिशन होता है। नीचे आते हैं, ठीक, नीचे आते हैं, ये पूरा खेल है सर। यहाँ पे देखो, अगर लखनऊ विश्वविद्यालय से B.Tech करना है तो आपको जेईई मेंस का एग्जाम देना पड़ेगा। जेईई मेंस का जितना नंबर आएगा उसी के हिसाब से लखनऊ विश्वविद्यालय में आपका एडमिशन होगा। और B.Pharma में सीयूईटी यूजी के थ्रू, यानी अभी सीयूईटी यूजी का फॉर्म चल रहा है, तो अगर लखनऊ विश्वविद्यालय से B.Pharma आपको करना है तो सीयूईटी यूजी का आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक। अगर वहीं आपको MCA करना है तो सीयूईटी पीजी के थ्रू MCA होता है, यानी अब ये सपना आपका पूरा नहीं हो सकता क्योंकि इस साल दो हज़ार चौबीस में सीयूईटी पीजी का एग्जाम हो चुका है, तो अब आपको मौका नहीं मिलेगा। आप जिस विश्वविद्यालय में, किसी दूसरे विश्वविद्यालय में आप टारगेट कर सकते हो, वहां से MCA कर सकते हो, ठीक। B.Pharma के बच्चे अभी सीयूईटी का, सीयूईटी यूजी का फॉर्म भरा जा रहा है, तो आराम से आप 27 तारीख तक पूरा मार्च में फॉर्म भरने का मौका दिया जाएगा, तो फॉर्म अपना भर लीजिए और जितना नंबर आपका आएगा उसी के हिसाब से लखनऊ विश्वविद्यालय में आपका एडमिशन होगा, ठीक। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अभी सारी चीज़ बताएंगे। एक बार यहाँ पे देख लो कि आपकी फ़ीस कितनी लगती है। फ़ीस पहले देख लो, अगर फ़ीस आपकी अफोर्डेबल है तभी आप विश्वविद्यालय के बारे में सोचोगे ना। तो यहाँ पे B.Tech आप देख रहे हो, B.Tech में आपकी जो यहाँ पे फील्ड है उसके लिए आपको लगेगा साठ हज़ार अस्सी रुपये, ठीक है। ये पर सेमेस्टर की फीस है B.Tech के, B.Tech करने के लिए, ठीक है। और वहीं B.Pharma की फीस भी B.Tech के बराबर है, यानी कि साठ हज़ार अस्सी रुपये आपके B.Pharma की भी फीस है। और MCA की फीस यहाँ पे फिफ्टी सिक्स थाउजेंड है, यानी कि छप्पन हज़ार रुपये अप्रॉक्स MCA की फीस यहाँ लगती है, ठीक। क्लियर हो गया कि साठ हज़ार आपके B.Tech और B.Pharma के लिए और MCA के लिए आपका लगेगा छप्पन हज़ार अस्सी रुपये, ये आपकी फीस लगने वाली है, ठीक है। तो क्लियर हो गया, फीस देख लिया, सीट देख लिया, एडमिशन प्रोसेस देख लिया। अब एडमिशन प्रोसेस ध्यान से एक चीज़ और सुन लो, मैं बता देता हूँ आपको। अगर लखनऊ विश्वविद्यालय से आपको B.Pharma करना है तो सीयूईटी यूजी का फॉर्म भरोगे, सीयूईटी यूजी का रिजल्ट आएगा। उसके बाद लखनऊ विश्वविद्यालय क्या करता है, जुलाई अगस्त के महीने में अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म निकालता है। लखनऊ विश्वविद्यालय का फॉर्म भरोगे, उसके बाद आपके सीयूईटी के नंबर पे आपका यहाँ पे कट ऑफ बनेगी, आपका एडमिशन होगा। उसी प्रकार से B.Tech का जब यहाँ पे फॉर्म निकलेगा तो जेईई मेंस दिए हो, फिर यहाँ पे लखनऊ विश्वविद्यालय का फॉर्म निकलेगा, आप B.Tech के लिए फॉर्म भरोगे, ठीक है, जुलाई अगस्त में फॉर्म आएगा, ठीक है, फॉर्म भरोगे, उसके बाद B.Tech में एडमिशन हो जाएगा। उसी प्रकार MCA में होता है, ठीक। तो अब ये शंका मत रहना कि B.Pharma करना है, B.Tech करना है, MCA करना है तो मुझे विश्वविद्यालय एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा, एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म भरना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक।
तो ये हुआ जो बना हुआ था ये आपके मन से निकल गया होगा, जो आपके अंदर जो बेचैनी थी, जो आप जानना चाहते थे, अब आपके जो सवाल है उसके जवाब मिल चुके होंगे। तो वीडियो पसंद आए आपको, थोड़ी भी अगर आपके लिए हेल्पफुल लगती है, लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में बताना कि पूरी वीडियो में जो आपको जानने को मिला, सीखने को मिला, आपके लिए यूजफुल था या नहीं था। ठीक, कोई और जानकारी चाहिए जो हमसे छूट गई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। TELEGRAM और व्हाट्सअप चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं पीडीएफ डाल दूँगा। ठीक, thank you, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।